Hello dosto, मैं किशन शर्मा स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल gk notebook में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रेलवे NTPC में 5 अप्रैल 2016 के शिफ्ट थ्री के पेपर को डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप लोग पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि दोस्तों ये क्वेश्चन पहले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो आपके आने वाले एग्जाम के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए मैं आप लोग को ntpc 2016 का पूरा पेपर डेली क्लासेस के माध्यम से सॉल्व करवा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं सभी क्लासेस की वीडियोस अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए दोस्तों देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि ये क्वेश्चन एनटीपीसी में 5 अप्रैल 2016 के शिफ्ट थ्री में पूछा गया था। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, कौन सी बीमारी दिल से संबंधित नहीं, यानी कि इसमें से कौन सा जो डिजीज़ है वो हार्ट से संबंधित नहीं है। तो देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी डिप्थीरिया। जो डिप्थीरिया है दोस्तों ये आप लोग का गले यानी कि थ्रोट का रोग होता है, ठीक है, थ्रोट का डिजीज़ होता है डिप्थीरिया। और बाकी सब जो ऑप्शन है ये आप लोग का हृदय से संबंधित यानी कि हार्ट से संबंधित होता है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी डिप्थीरिया। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत डैश में ब्रिटिश साम्राज्य के प्रत्यक्ष शासन के अधीन हो गया था, यानी कि भारत किस वर्ष ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन हो गया था, यानी कि अंग्रेजों के अधीन हो गया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ अंठावन। अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्यूशन हुआ था दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, तो उसके बाद ये चला था आप लोग का अठारह सौ अंठावन तक, और उसके बाद ही भारत जो ये ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन हो गया। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ अंठावन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आईसीटी किसका संक्षिप्त रूप है, यानी कि आईसीटी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो राइट आंसर है option number D information and communication technology, ठीक है, ये आप लोग का कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन था। तो आईसीटी का फुल फॉर्म क्या होता है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस देश ने 2016 का अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोग का करंट अफेयर से संबंधित था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है option number C West Indies. 2016 में under 19 cricket world cup West Indies ने जीता है। और दोस्तों जो 2020 में under 19 cricket world cup है वो बांग्लादेश ने जीता है, ठीक है। इंडिया को हरा के बांग्लादेश ने 2020 में अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है। और अभी हाल ही में 2019 में क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था तो उसमें जो इंग्लैंड है वो जीता था, ठीक है। तो इसका भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। Right answer option number C West Indies. अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षारीय यानी कि अल्कलाइन नहीं है, यानी कि जो बेसिक है वो नहीं है, ठीक है, बेसिक इन नेचर नहीं है। तो राइट आंसर है option number D sulphur. Sulphur जो है दोस्तों ये आप लोग का एसिडिक इन नेचर होता है, बाकी सब जो है सोडियम है या पोटेशियम या लिथियम है, ये सब आप लोग का बेसिक होता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सल्फर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, विश्व कप क्रिकेट में लगातार चार शतक लगाने वाले पहले क्रिकेटर कौन था?
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, कुमार संगकारा। कुमार संगकारा दोस्तों श्रीलंका के खिलाड़ी है और इन्होंने 2015 के वर्ल्ड कप में लगातार चार बार सेंचुरी लगाई और सेम यही काम 2019 में रोहित शर्मा जो इंडियन टीम के खिलाड़ी है, इन्होंने 2019 के वर्ल्ड कप में यही काम किया था, चार बार लगातार सेंचुरी लगाया था। तो इस चीज़ का भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक, कुमार संगकारा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बांग्लादेश की थली सीमा किसके साथ है, यानी कि लैंड बॉर्डर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भारत और म्यांमार। बांग्लादेश जो है ये भारत और म्यांमार के साथ लैंड बॉर्डर साझा करता है, ठीक है, थलीय सीमा है। तो right answer option number B. अगला क्वेश्चन है तो किस भारत पाक युद्ध के बाद ताशकंद घोषणा की गई थी? जो ताशकंद समझौता हुआ था तो ये कौन से भारत और पाकिस्तान के युद्ध के बाद हुआ था? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ पैंसठ। उन्नीस सौ पैंसठ में जो युद्ध हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच, तो उसके बाद ताशकंद समझौता, और ये कब किया गया था? ये उन्नीस सौ छियासठ में किया गया था, ठीक है। और दोस्तों इसलिए क्वेश्चन और बनता है कि जब ताशकंद समझौता किया गया था तो उस समय जो देश के प्रधानमंत्री वो लाल बहादुर शास्त्री जी थे। तो right answer option number B उन्नीस सौ पैंसठ। अगला क्वेश्चन है तो पृथ्वी के थलीय क्षेत्र में भारत का हिस्सा कितना है? तो राइट आंसर है दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी 2.4%। टोटल जो पृथ्वी में लैंड वाला एरिया यानी कि थल वाला जो एरिया है, क्षेत्रफल है, तो वो कितना है? 2.4% है इंडिया का। और दोस्तों इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और बनेगा कि इंडिया का जो पॉपुलेशन है वर्ल्ड में कितना प्रतिशत पे है, तो ये आप लोग का 17.7% के अराउंड है। टोटल वर्ल्ड के जो भी पॉपुलेशन है उसमें 17.7% इंडिया का ही है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 2.4%। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जलवायु परिवर्तन पर ऐतिहासिक कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज COP21 2015 कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये भी क्वेश्चन दोस्तों आप लोग का करंट अफेयर से रिलेटेड है। तो इसका right answer option number C Paris. Paris में 2015 में जलवायु परिवर्तन पर ऐतिहासिक कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज आयोजित किया गया था। तो बात आई पेरिस की, तो पेरिस की इसकी कैपिटल है, ये फ्रांस की कैपिटल है। तो फ्रांस की जो करेंसी है मुद्रा यूरो है और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रोन है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पेरिस। अगला क्वेश्चन दोस्तों, चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर होगा, यानी कि कोई अगर लिफ्ट चल रहा है तो उसमें व्यक्ति का वेट जो कोई आदमी का वेट है उस पर क्या असर पड़ेगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी भार नहीं, यानी कि वेट जो है वो बदलेगा नहीं, ठीक है। वेट किस पे डिपेंड करता है दोस्तों? ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो स्मॉल जी होता है उसी पे डिपेंड करता है। तो अगर हम लोग का लिफ्ट है वो अगर सेम एक्सेलरेशन से ऊपर या नीचे जा रहा है, उसका एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, बढ़ घट नहीं रहा है, तो हम लोग का जो भार है वो नहीं बदलेगा। लेकिन अगर एक्सेलरेशन बढ़ेगा तो जो उसका वेट है वो भी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो right answer option number C. अगला क्वेश्चन दोस्तों, खजुराहो के स्मारक कहाँ पाए जाते हैं? जो खजुराहो का टेम्पल है ये कहाँ पाया जाता है? तो ये मध्य प्रदेश में पाया जाता है, ठीक है। Right answer option number C मध्य प्रदेश में पाया जाता है। और दोस्तों ये जो खजुराहो का टेम्पल है ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी है, ठीक है। जो यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल होता है तो उसमें भी इसका नाम है खजुराहो टेम्पल का। और इसे बनवाया किसने था? चंदेल डायनेस्टी ने बनवाया था, यानी कि चंदेल वंशों ने खजुराहो टेम्पल को बनवाया था। तो राइट आंसर है option number C Madhya Pradesh. अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत द्वारा नवंबर 2015 में लॉन्च किया संचार उपग्रह कौन सा है? तो दोस्तों ये भी आप लोग करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर है option number B G sat fifteen. ये आप लोग का 2015 में संचार उपग्रह यानी कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जिसको अंतरिक्ष में छोड़ा गया था, तो उसका नाम क्या है? जी सेट फिफ्टीन। और इस सैटेलाइट को बनाया किसने था? इसरो ने बनाया था, ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। और इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? के सिवान है। और जो इसरो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु में। तो right answer option number B G sat fifteen. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? यानी कि जो स्वराज पार्टी बनाया गया था तो उससे किसने बनाया था? तो इसका राइट आंसर है option number B Motilal Nehru. Actually Swaraj party को दो लोगों ने मिलकर बनाया था, मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने, ठीक है। और इसकी स्थापना कब की गई थी स्वराज पार्टी की? 1923 ईस्वी में की गई थी। तो right answer option number B Motilal Nehru. अगला क्वेश्चन दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध यानी कि सेकंड वर्ल्ड वॉर में दुश्मनों की पनडुब्बियों को ट्रैक करने के लिए विकसित प्रौद्योगिकी कौन सी थी? तो इसमें आप लोग कंफ्यूज नहीं हो दोस्तों सेकंड वर्ल्ड वॉर को। जनरली जो भी पनडुब्बी होती है या फिर जो भी शिप होते हैं तो उसको ट्रैक करने के लिए सोनार का ही यूज़ किया जाता है, तो तभी भी वही किया गया था। तो right answer option number B sonar. जो भी समुद्र के यानी कि पानी के अंदर कोई भी चीज़ अगर गुम गुम हो जाती है तो उसको ट्रैक करने के लिए सोनार का उपयोग किया जाता है। और सोनार का फुल फॉर्म क्या होता है? Sound navigation and ranging. अगला क्वेश्चन दोस्तों, नागालैंड की राजधानी कौन सी है? नागालैंड की राजधानी, तो राइट आंसर है option number B Kohima. Nagaland की राजधानी कोहिमा है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, यूरो किसकी मुद्रा है? यूरो जो है ये किसकी मुद्रा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यूरोपीय जोन। यूरोपीय कंट्री जो भी है दोस्तों उसकी जो मुद्रा है वो यूरो है, ठीक है। और ऑप्शन नंबर ए है जो ये क्या आप लोग का यूके, तो इसकी मुद्रा है पाउंड। ऑप्शन नंबर बी है स्वीडन, तो स्वीडन की मुद्रा है स्वीडिश क्रोना। और जो ऑप्शन नंबर डी है डेनमार्क, इसकी मुद्रा है डेनिश क्रोन। मुद्रा यानी कि करेंसी, ठीक है। तो ये आप लोग का option number C right answer है यूरोपीय जोन। अगला क्वेश्चन दोस्तों, आमतौर पर वर्ण अंधता यानी कि कलर ब्लाइंडनेस क्या है? कलर ब्लाइंडनेस क्या कहा जाता है? जो आंखों की बीमारी होती है दोस्तों कलर ब्लाइंडनेस, तो ये क्या है? ये आप लोग का एक अनुवांशिकी प्रतिकृति है, ठीक है, यानी कि एक जेनेटिक डिजीज़ है। ये आप लोग का पेरेंट्स है या फिर उनके पेरेंट्स है बच्चों में आ जाती है, तो ये आप लोग का एक जेनेटिक डिजीज़ है। और इसमें क्या होता है दोस्तों, जो भी इस रोग से ग्रसित है तो उसे ग्रीन और रेड कलर पहचानने में मुश्किल आती है, ठीक है। ग्रीन और रेड कलर पहचान नहीं पाता है ठीक से, तो ये आप लोग का होता है कलर ब्लाइंडनेस में। अगला क्वेश्चन तो इंफ्रारेड किरणें क्या है? इंफ्रारेड जो रेज होती है तो ये आप लोग का किस तरह की वेव्स होती है? तो इसका राइट आंसर है option number D electromagnetic wave, ठीक है। जो इंफ्रारेड होती है ये आप लोग का एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती है। अगला क्वेश्चन नासा का मुख्यालय यानी कि नासा का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका राइट आंसर है option number B Washington. Washington में ही नासा का मुख्यालय है। तो अब बात आई नासा की, तो नासा का फुल फॉर्म क्या होता है? National aeronautics and space administration. और ये आप लोग का अमेरिका का स्पेस एजेंसी है, ठीक है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी वॉशिंगटन।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, राज्यसभा को डैश नाम से भी जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उच्च सदन यानी कि अपर हाउस। राज्यसभा को अपर हाउस भी बोलते हैं और जो लोकसभा होता है दोस्तों उसको लोअर हाउस यानी कि निम्न सदन बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आप लोग ध्यान दीजिएगा, right answer option number C upper house. अगला क्वेश्चन दोस्तों, फरवरी 2016 में 100 वर्ष पूर्ण करने वाले बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? यानी कि जो बी एच यू है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, तो उसकी स्थापना किसने की थी? तो राइट आंसर है option number B Madan Mohan Malviya, ठीक है। मदन मोहन मालवीय ने 1916 में बी एच यू की स्थापना की थी। और जो बी एच यू है दोस्तों बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, ये आप लोग का वाराणसी यूपी में है, ठीक है। तो right answer option number C Madan Mohan Malviya. अगला क्वेश्चन है तो बारूद में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है? बारूद जो होता है जिसमें आप जो पटाखे उठाके भी बनाए जाते हैं तो उसमें क्या होता है ज़्यादातर? तो ये आप लोग का पोटेशियम नाइट्रेट होता है, ठीक है, पोटेशियम नाइट्रेट। और इसका फार्मूला क्या होता है? के एन ओ थ्री होता है पोटेशियम नाइट्रेट का फार्मूला। ये आप लोग का बारूद में यूज़ किया जाता है। और दोस्तों जो पोटेशियम नाइट्रेट है इसका यूज़ एक जगह और किया जाता है, ये भी आप लोग क्वेश्चन पूछा जाता है। उर्वरक जो होता है फर्टिलाइज़र जो खेतों में डाला जाता है तो उसे बनाने के लिए भी उसमें पोटेशियम नाइट्रेट मिलाया जाता है। अगला क्वेश्चन है तो भारत का पहला सुपर कंप्यूटर किसे माना जाता है? भारत का पहला सुपर कंप्यूटर, तो इसका राइट आंसर है option number C Param 800। Param 800 Bharat का पहला सुपर कंप्यूटर है। और इसे निर्माण कब किया गया था, इसको बनाया कब गया था? 1991 में बनाया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मानव श्वसन में क्या छोड़ा जाता है? जो हम लोग रेस्पिरेशन सिस्टम है तो उसमें क्या एक्सर्ट किया जाता है, क्या बाहर छोड़ा जाता है? तो आप लोग इजी क्वेश्चन है ये भी, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, सी ओ टू छोड़ते हैं हम लोग और लेते क्या है, ऑक्सीजन लेते हैं। तो राइट आंसर है option number D carbon dioxide. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्टेनलेस स्टील क्या है? स्टेनलेस स्टील जो होता है ये किस चीज़ का मिश्रण होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मिश्र धातु। ये तो आप लोग का अलॉय होता ही है, मिश्र धातु होता है। तो ये किस किस चीज़ का होता है ये भी आप लोग का पूछा जाता है। तो स्टेनलेस स्टील में आयरन मिला होता है, क्रोमियम मिला होता है, निकेल और कार्बन मिला रहता है, ठीक है। तो right answer option number D मिश्र धातु। अगला क्वेश्चन है तो कौन सी नदी अरब सागर में नहीं मिलती है? इनमें से कौन सी नदी है वो अरब सागर में नहीं मिलती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी महानदी। जो महानदी है दोस्तों ये आपका निकलता कहाँ से? सिहावा पहाड़ी छत्तीसगढ़ से निकलता है और ये खत्म होता है उड़ीसा का एक डेल्टा में, ठीक है। जगत सिंहपुर डेल्टा है, वहीं पे महानदी जो है ये खत्म हो जाता है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, 2012 के ओलंपिक में अधिकतम स्वर्ण पदक किस देश ने जीता था? तो इसका राइट आंसर है option number C America. America ने 2012 के ओलंपिक में सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीता था। और दोस्तों जो अमेरिका ये आप लोग का उस साल 2012 में टॉप पोजीशन में था, ठीक है, पहले। और टोटल इसे कितना पदक मिला था? 46 गोल्ड मेडल मिला था अमेरिका को उस साल, ठीक है। और टोटल 104 मेडल मिले थे अमेरिका को। और इंडिया को टोटल 6 मेडल मिले थे 2012 के ओलंपिक में, जिसमें कि 2 जो है वो सिल्वर था और 4 ब्रॉन्ज मेडल था।
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अमेरिका। अगला क्वेश्चन दोस्तों, स्वतंत्रता की प्रतिमा यानी कि स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है option number D New York. New York में स्थित है स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी। और दोस्तों जो न्यूयॉर्क है आप लोग का कहाँ है? अमेरिका में स्थित है, ठीक है। तो अब बात आई अमेरिका की, तो अमेरिका का कैपिटल क्या है? वॉशिंगटन डीसी है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप है और जो करेंसी है डॉलर है, ठीक है। तो राइट आंसर है option number D New York. अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का सुचालक नहीं, यानी कि कौन है जो हीट का कंडक्टर नहीं है इसमें से? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए चीनी मिट्टी के बर्तन। जो चीनी मिट्टी के बर्तन होते हैं दोस्तों, इससे आप लोग का जो इलेक्ट्रिसिटी है वो पास नहीं करेगा, ठीक है। और जो रेस्ट है एल्युमिनियम, टंगस्टन और निकल, ये आप लोग का मेटल है, ठीक है। तो मेटल क्या करता है? कंडक्टर का काम करता है इलेक्ट्रिसिटी के लिए। तो और जो चीनी मिट्टी ये आप लोग का नहीं करता। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए चीनी मिट्टी के बर्तन। तो दोस्तों आज के इस क्लास में हमने 2016 एनटीपीसी के 5 अप्रैल के शिफ्ट 3 के पेपर को देखा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैंने आपको बता दिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मैं सभी क्लासेस के वीडियोस अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और कम से कम एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करें। शेयर करने से क्या होगा दोस्तों, मुझे मोटिवेशन मिले कि आप लोग को वीडियो पसंद आ रही है, तो शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.